हेलो बच्चों, मैं हूं परवेज़ अख्तर और आप मुझको देख पा रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Convection education पे। ठीक है, तो आज हम लोग vector का पार्ट नंबर टेन स्टार्ट करेंगे और इस पार्ट नंबर टेन में मैंने आपको बताया था पिछले पार्ट में कि अब हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट स्टार्ट करेंगे और एक ही video में क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग कवर करने वाले हैं। फिर इसके बाद एक video और हम लोग बनाएंगे lamis theorem का, ठीक है, और ये वाला vector वाला पार्ट हमारा ख़त्म हो जाएगा। ठीक उसके बाद है ना, जो भी टाइम लगे, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, मैं पूरा यूनिट और डायमेंशन में बना के पूरा video इकट्ठे इसी तरीके से अपलोड करता रहूँगा। ठीक है, तो चैनल पे आप लोग बने रहिए और video को लाइक कर लीजिए, चैनल को बेटा सब्सक्राइब करते रहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक हम लोग। देखिए हमारा जो टॉपिक है इसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे, इसमें बेटा हम लोग स्टार्ट करेंगे vector अलजेब्रा। ठीक है, तो चलिए ये देखिए vector product हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो अब ये जो vector product है ना, अगर एक vector ए है बेटा ये, और ये एक vector बी है और इनके बीच में एंगल है थीटा, तो ये जो इनका vector product होता है ना, उसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं ए क्रॉस बी, है ना, ए क्रॉस बी, इसीलिए इसको vector product को क्रॉस प्रोडक्ट भी कहा जाता है, है ना। तो A cross B is equal to क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, जब हम दो vector का dot product करते हैं तो हमें एक स्केलर क्वांटिटी मिलती है, बट जब हम दो vector का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं ना तो हमें एक vector क्वांटिटी मिलती है, है ना। और इस vector की डायरेक्शन जो हम निकालते हैं वो निकालते हैं राइट हैंड थंब रूल से, है ना, राइट हैंड थंब रूल से। ठीक है, तो अब देखिए ध्यान से, इस vector के पास मैग्नीट्यूड होगा और इस vector के पास डायरेक्शन होगी। तो सी vector का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, अगर ये ए है, ये बी है और इसके बीच में एंगल थीटा है, तो इसका मैग्नीट्यूड हम लोग ऐसे निकालते हैं ए बी साइन थीटा से। ठीक है, तो डायरेक्शन कैसे निकालेंगे भाई, डायरेक्शन जब निकालेंगे हम लोग तो डायरेक्शन मैं आपको पहले बता दूं कि अगर ये आपकी जेड एक्सिस है, है ना, और ये हमने बना ली एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, तो अगर अगर आपका अगर आपका एक vector अगर आपका एक vector ये है ए और एक vector ये है बी, है ना, और इनके बीच में एंगल है थीटा, तो ये जो इनका क्रॉस प्रोडक्ट होगा ना सी vector, जो सी vector होगा वो ए के भी परपेंडिकुलर होगा, बी के भी परपेंडिकुलर होगा और उस प्लेन के भी परपेंडिकुलर होगा, है ना, जिसमें ये दोनों लाई करेंगे। निकालेंगे कैसे हम लोग, राइट हैंड थंब रूल से, ठीक है, राइट हैंड थंब रूल से, ठीक। अब राइट हैंड थंब रूल से निकालेंगे कैसे, ध्यान से देखिए। अगर देखो बेटा, अगर vector आपका ये ए और बी है तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, ये जो हमारी फिंगर है ना, ये ऐसे ले जाएंगे ए की तरफ और ए की तरफ से ऐसे कर्ल करेंगे बी की तरफ, तो ये थंब जो है ना हमें देगा डायरेक्शन। जैसे अगर आप स्क्रीन पे देखें तो ए हमारा ये हो गया है ना, और बी ए, तो आप थंब आपका वर्टिकली डाउनवर्ड होगा, और अगर आप बी क्रॉस ए करेंगे तो पहले ये बी पे जाएगा, बी से कर्ल करेंगे ए की तरफ तो ये आपका अपवर्ड आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम राइट हैंड थंब रूल से इसकी डायरेक्शन फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये ध्यान रखे रहिए, जब भी दो vector का हम क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो हमें एक vector मिलता है, चूँकि ये vector मिलता है तो इसका magnitude A B sine theta से निकाला जाता है और direction right hand thumb rule से। ये जो सी vector होगा ना, ये ए vector और बी vector दोनों के परपेंडिकुलर होगा और उस प्लेन के भी परपेंडिकुलर होगा जिस प्लेन में ये दोनों हैं, ठीक है। ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को, कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं करता, यानी ए क्रॉस बी आपका बी क्रॉस ए के बराबर नहीं होता है, माइनस बी क्रॉस ए के बराबर होता है, ठीक है, क्योंकि इन दोनों के बीच में एंगल होता है एक सौ अस्सी डिग्री का। हमने आपको पहले ही बताया कि ए क्रॉस बी ऐसे इनवर्ड होगा और बी क्रॉस ए आउटवर्ड होगा, तो inward outward A cross B और बी क्रॉस ए डायरेक्शन इनकी जस्ट अपोजिट होती है, मैग्नीट्यूड सेम होता है, डायरेक्शन बस अपोजिट होती है ना, यानी इन दोनों के बीच में एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल होता है, ठीक। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को ये होल्ड करते हैं, ठीक है, हाँ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को ये होल्ड करते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे है ना क्रॉस प्रोडक्ट निकाला कैसे जाता है ये देख लेते हैं। तो पहले हम यूनिट vector का प्रोडक्ट देखते हैं, ध्यान से देखिए। अगर आप I vector cross I vector निकालते हो, J vector cross J vector निकालते हो, या के क्रॉस के, ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, चूंकि ये क्रॉस प्रोडक्ट है तो यहाँ साइन थीटा होगा। अच्छा, आई आई से एंगल कितना बनाएगा, जीरो डिग्री, जे जे से कितना बनाएगा, जीरो डिग्री, के के से कितना बनाएगा, जीरो डिग्री। अच्छा, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए जीरो जब यहाँ रखेंगे ना आप तो पूरा प्रोडक्ट जीरो आ जाएगा, यानी सेम सेम जब रहेंगे यूनिट vector तो प्रोडक्ट जीरो आएगा, ठीक है। और अगर अलग अलग रहेंगे तो ध्यान दीजिएगा इसका हम प्रोडक्ट कैसे करते हैं, ध्यान से देखिए। ये सर्कल बनाएंगे, ये लिए आई, ये लिए जे, ये लिए के, है ना। अगर आप आई से जे को क्रॉस कर रहे हैं आई क्रॉस जे, तब तो आपका के आएगा क्योंकि जे के बाद के है। जे को के से क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है, तो के के बाद फिर कौन है, आई है, तो आई आ जाएगा। के को आई से कर रहे हैं, ठीक, तो के को अगर आई से कर रहे हैं, के को आई से कर रहे हैं तो आपका जे होगा। लेकिन अगर आपने इस तरीके से ना किया, अगर आपने जे क्रॉस आई किया तो जे क्रॉस आई जब आप करेंगे, जे क्रॉस आई, अगर आप जे क्रॉस आई करेंगे, है ना, एंटी क्लॉकवाइज अगर आप चलेंगे, देखिए क्लॉकवाइज अगर चलेंगे तो फिर ये पॉजिटिव आता जाएगा, और अगर यही एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो आपको निगेटिव मिलेगा। यानी जब आप जे क्रॉस आई निकालेंगे तो आपको के ना मिलके फिर आपको माइनस के मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम लोग देख लेते हैं कि अगर ए vector और B vector I J K के फॉर्म में दिया रहे तो इसका हम क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालेंगे, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो अगर ये इस तरीके से रहे तो ध्यान से देखिए इसको हम लिखते कैसे, इसका क्रॉस प्रोडक्ट कैसे करते हैं। पहले हम लोग क्या करेंगे, जो दो vector दिया रहेगा ए और बी, जो दो vector दिया रहेगा उसके एक्स कंपोनेंट को, वाई कंपोनेंट को, जेड कंपोनेंट को पहले ए वाला लिख लेंगे, फिर बी वाला लिख लेंगे, है ना। पहले ए वाला लिख लेंगे, फिर बी वाला लिख लेंगे। फिर देखिए क्या करते हैं, I component A cross B का पहले हम आई कंपोनेंट निकालते हैं, ठीक। तो जब आई कंपोनेंट आप निकाल रहे हो तो इसको आप ढक लेंगे, तो क्या करेंगे, जे और के को क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो देखिए A Y into B Z minus B Y into A Z, तो ये हो गया आई कंपोनेंट, ठीक। जब आप जे कंपोनेंट निकालोगे, जे वाला, तो जे के बाद कौन है भाई, जे के बाद के, के के बाद देखिए ध्यान से ये आई जे के, जब आई आपको निकालना था तो जे इंटू के किए, अब जे निकालना है तो के इंटू आई करेंगे, फिर के निकालना होगा तो आई इंटू जे करेंगे, इस तरीके से। तो जे निकालना है तो के इंटू आई करेंगे, तो देखिए ध्यान से के इंटू आई करेंगे तो क्या होगा, ए जेड इंटू के, ये देखिए के इंटू आई हमें करना है तो A Z into B X होगा minus B Z into A X होगा, प्लस आपको के कैप निकालना है हम तो आई इंटू जे करेंगे, यानी A X into B Y minus B X into A Y. इस तरीके से हम लोग इस vector product निकाल लेंगे, ठीक है। और ये कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे टॉर्क हुआ तो टॉर्क is equal to होता है R vector cross F vector, ये एंगुलर मोमेंटम है, angular momentum is equal to होगा ये R vector cross P vector यानी लीनियर मोमेंटम, और ये जो वी है linear velocity, linear velocity is equal to होगा ओमेगा क्रॉस are, है ना। तो ये एग्जाम्पल हो गए vector product के, ठीक।
अब हम लोग क्वेश्चन solve करते हैं, ध्यान से देखिए। ये हमारा पहला क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन को हम लोग solve करते हैं वैसे ही जैसे हमने ये पढ़ा है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, पहले हम आई जे के ऐसे नोट करेंगे। पहला vector, पहले vector में आई से मल्टीप्लाई है वन तो वन नोट कर लिए, जे से भी मल्टीप्लाई है वन तो वन नोट कर लिए, के से भी मल्टीप्लाई है वन तो वन नोट कर लिए। दूसरे vector में आई से मल्टीप्लाई है वन, वन नोट कर लिए, जे से माइनस वन माइनस वन ले लिए, के से माइनस वन माइनस वन ले लिए, ठीक है। अब देखिए, अब ये आपको याद रखना है कि जब आई निकालेंगे तो जे और के को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो पहले हम आई निकालते हैं, यानी जे और के को मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो आई इंटू माइनस वन ये हो जाएगा माइनस वन, फिर माइनस वन इंटू वन तो ये माइनस वन होगा, चूंकि माइनस वन यहाँ हम लगाते हैं तो ये प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया जीरो। अब हम क्या निकालेंगे, जे कंपोनेंट। जे कंपोनेंट जब निकाल रहे होंगे तो के और आई को करेंगे। तो देखिए ध्यान से, के और आई, तो वन इंटू वन वन हुआ, minus one into one minus one होगा, लेकिन चूंकि यहाँ माइनस साइन लगाते हैं पहले से तो ये प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया जे। अब हम निकालेंगे के कंपोनेंट, तो के कंपोनेंट जब निकालेंगे तो आई और जे को मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए वन और माइनस वन माइनस वन हो गया, फिर यहाँ माइनस साइन लगाते हैं तो वन और वन है ना वन होगा और ये माइनस वन हो जाएगा, साइन चेंज हो जाती है बार बार, तो ये क्या हो जाएगा, देखिए ये वन माइनस वन तो जीरो हो गया, ये ख़त्म, तो बचा क्या टू जे और ये बचा माइनस टू के, है ना, two j minus two k. तो टू अगर कॉमन ले लेंगे, है ना, टू अगर बेटा कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा। अरे एक चीज़ देखो बेटा गलत हो गया, यहाँ पे जो जेड है ना, यहाँ देखते हैं फिर से कहीं गलती हो गई। देखिए वन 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 ये हो गया, ये हो गया वन, सॉरी यहाँ गलती बेटा हुई है, ये आपका वन रहेगा, देखिए यहाँ पे प्लस दिया हुआ है, ठीक है, हाँ तभी आपका आंसर गलत आ रहा था। चलिए फिर से कर लेते हैं, कोई बात नहीं, दोबारा मेहनत करनी पड़ गई हमें, चलो कोई बात नहीं। तो फिर आई कंपोनेंट निकालेंगे तो जे और के को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू माइनस वन हो जाएगा। इसके बाद साइन चेंज करके लिखते हैं तो देखिए वन इंटू वन वन होगा, तो साइन चेंज करेंगे माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब लिखेंगे जे कंपोनेंट, जे कंपोनेंट, तो जे कंपोनेंट जब बेटा लिखेंगे ना तो के और आई को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन और वन वन हुआ, माइनस वन और वन, ये आपका माइनस वन होगा, तो साइन चेंज करके लिखते हैं तो प्लस वन लिखेंगे, प्लस के कैप आप लिखेंगे तो के कैप क्या होगा, आई और जे को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन ये हुआ वन, और इस वन वन का मल्टीप्लिकेशन भी वन होगा, साइन चेंज करके लिखते हैं तो वन लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा जीरो, प्लस ये हो जाएगा टू जे और ये हो जाएगा माइनस टू आई, तो माइनस टू कॉमन ले लेंगे और ये हो जाएगा आई माइनस जेड, यानी ये ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट होगा। और इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन हम कर चुके, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट पे। ध्यान से देखिए, इसको करना है तो इसको हम डायरेक्ट ही कर लेते हैं, ठीक है। दोनों तरीके से बता देता हूँ, पहले डायरेक्ट कर लेते हैं। देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को चूंकि ये होल्ड करता है तो ये होगा आई क्रॉस आई, फिर आई को जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा I cross J minus I cross J, तो ये हो गया। अब ये देखिए होगा जे क्रॉस आई, फिर ये होगा माइनस जे क्रॉस जे। हमें पता है बेटा कि जब ये सेम यूनिट vector होंगे, सेम यूनिट vector, तो इस साइन की वजह से सेम यूनिट vector जब होंगे तो sine theta is equal to zero की वजह से, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, दोनों के बीच में एंगल जीरो डिग्री होगा, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, तो सेम यूनिट vector का जो आपका स्केलर vector product है वो जीरो आता है, ठीक है। तो ये दोनों तो खत्म हो गए, तो बचा कौन, आई जे बचा और जे के बचा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, आई जे और के, आई क्रॉस जे जो होता है वो होता है के, तो आई क्रॉस जे आपका के हो गया। अब क्या है, जे क्रॉस आई, तो जे क्रॉस जब आई करेंगे ना आप, तो फिर देखिए क्लॉक वाइज तो पॉजिटिव आएगा, लेकिन जे क्रॉस आई करेंगे तो माइनस के आएगा, यानी माइनस के माइनस के टू के हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा, ठीक। अच्छा, अगर आप इसको वैसे करना चाहें तो क्या करेंगे, तो लिखेंगे आई जे के, है ना। देखिए इसमें तो आई और जे बस दिया है, इसका मतलब के वाला जीरो ले लेंगे। इसमें भी आई और जे दिया है तो के वाला यहाँ पे भी जीरो ले लेंगे। तो देखिए आई कंपोनेंट इसका क्या आएगा, आई कंपोनेंट, आई कंपोनेंट जब निकालेंगे तो जे और के को मल्टीप्लाई करेंगे, one into zero zero, one into zero zero, तो ये जीरो ही हो गया, खत्म हो जाएगा। प्लस जे कंपोनेंट जब निकालेंगे तब क्या करेंगे, के और आई को मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो भी देखिए जीरो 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 खत्म हो गया, जे भी खत्म हो गया। अब के कंपोनेंट निकालेंगे तो देखिए one into one minus one, one into one ये प्लस वन होगा, फिर ये माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस टू के। तो इस तरीके से भी हो जाएगा और इस तरीके से भी, है ना, दोनों आपको आना चाहिए, इसलिए मैं दोनों मेथड बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब हम लोग आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट हम लोग कर चुके हैं।
ये आ गया हमारा question number forty nine. Question number forty nine कह रहा है कि आपको दिया हुआ है P और Q, the unit vector perpendicular to P and Q, unit vector perpendicular to P and Q. हमें पता है कि जब हम दो vector का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, जैसे मान लिया ए vector का और बी vector का क्रॉस प्रोडक्ट किए तो जो हमें ये सी vector मिलता है ना, ये दोनों का परपेंडिकुलर होता है, ए का भी परपेंडिकुलर होता है और बी के भी परपेंडिकुलर होता है। ठीक, अच्छा हमें क्या चाहिए, vector perpendicular to P and Q. तो जब हम जानते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट से हमें ऐसा vector मिलता है जो दोनों के परपेंडिकुलर हो, तो क्यों ना हम P और Q का क्रॉस प्रोडक्ट ही निकाल दें और वो मान लेते हैं C vector. ठीक, तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा vector perpendicular to P and Q. चूंकि क्वेश्चन का है यूनिट vector, तो फिर C का हम यूनिट vector निकाल देंगे। पहले C तो निकाल लें, तो चलिए पहले C निकालते हैं। देखिए ध्यान से, I J और K, तो P हो जाएगा आपका वन, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन और यहाँ पे टू है, ये हो जाएगा आपका थ्री माइनस टू और वन। ठीक है, तो देखिए ध्यान से आई पहले निकालते हैं। आई के लिए जे और के को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन प्लस फोर है ना, वन वन जा वन, टू टू जा माइनस फोर हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा, प्लस जे निकालेंगे तो क्या करेंगे, के इंटू आई करेंगे। ठीक है, टू थ्री जा सिक्स होगा है ना, और ये आपका वन वन जा माइनस वन होगा, प्लस वन होगा तो माइनस वन कर देंगे। इसके बाद अब हम के निकालेंगे, तो के निकालेंगे तो आई क्रॉस जे करेंगे, तो ये देखिए माइनस टू और माइनस थ्री, यानी वैल्यू आ गई five i plus five j minus five k, ये हमारी वैल्यू आ गई। ठीक है, तो अब अगर सी vector आपको मिल गया तो सी vector जो होगा ये P और Q के परपेंडिकुलर होगा, है ना। अब हमें क्या चाहिए, हमें vector नहीं चाहिए था, हमें यूनिट vector चाहिए था, तो C का हम यूनिट vector निकाल लेंगे। तो देखिए C cap निकालेंगे तो क्या होगा, फाइव कॉमन ले लीजिए, आई जे माइनस के है ना, i plus j minus k. अब ये देखिए इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, मैग्नीट्यूड ऐसे निकालते हैं, फाइव का स्क्वायर तो twenty five twenty five twenty five, five का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर फाइव का स्क्वायर, तो ये हुआ सेवेंटी फाइव। अच्छा सेवेंटी फाइव क्या होगा, सेवेंटी फाइव आपका होगा ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री है ना, यानी फाइव बाहर आ जाएगा, फाइव रूट थ्री, तो फाइव से फाइव कट गया, ये आ गया आपका आई जे माइनस के और रूट थ्री, यानी ये आपका होगा क्वेश्चन नंबर ठीक है, ये आपका होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन हमारा हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी करते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, तो ये जो बेटा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है हमारा, इसमें दिया है कि रेडियस vector है, आर vector कितना दिया भाई, ये दिया है, ओमेगा आपका ये दिया हुआ है। तो पूछ रहा है तो लीनियर वेलोसिटी क्या होगी। हमें पता है कि linear velocity is equal to होती है ओमेगा क्रॉस are, है ना। ठीक, हमने आपको बताया था कि linear velocity is equal to होती है ओमेगा क्रॉस are, ये देखिए, है ना, linear velocity is equal to होता है ओमेगा क्रॉस are. तो अब हम लोग इसको यूज़ करके इस क्वेश्चन को solve करेंगे। ध्यान से देखिए, ओमेगा क्रॉस are करना है तो ओमेगा को जब आर से क्रॉस करेंगे आप, डायरेक्ट करते हैं, ध्यान से देखिए, तो ये है थ्री और ये है टू, तो पहले थ्री मल्टीप्लाई होगा टू से, फिर थ्री मल्टीप्लाई करेंगे हम फाइव से। ठीक है, तो देखिए three into two number number multiply हो गया सिक्स हो गया, और ये हो जाएगा आई क्रॉस आई। ठीक, अब थ्री आई मल्टीप्लाई होगा इससे फाइव वाले से, तो ध्यान से देखिए थ्री और फाइव नंबर तो हो जाएगा फिफ्टीन और आई क्रॉस के हो जाएगा ये। ठीक, अब इसके बाद इससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो इससे पहले मल्टीप्लाई करेंगे इसको, तो क्या होगा, और नंबर नंबर देखिए माइनस फोर और टू तो हो गया माइनस एट, ये हो जाएगा के क्रॉस आई, है ना। उसके बाद फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग इससे, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी के क्रॉस के। ठीक है, चूंकि आई क्रॉस आई के क्रॉस के की वैल्यू जीरो होगी तो ये दोनों टर्म खत्म हो गई। अब क्या बचा, अब बचा फिफ्टीन आई क्रॉस के। ध्यान से देखिए, ये आई, ये जे, ये के। अगर आई देखिए ऐसे आते हैं तो पॉजिटिव लेते हैं, चूंकि हम ऐसे आ रहे हैं आई क्रॉस के, आई क्रॉस के कर रहे हैं, तो आपको जे ना मिलके माइनस जे मिलता है। फिर क्या कर रहे हैं भाई, के क्रॉस आई कर रहे हैं, के क्रॉस आई है ना, यानी क्लॉकवाइज ही है, तो आपको जे मिलेगा। अब देखिए ये हो गया माइनस फिफ्टीन जे, ये हो गया माइनस एट जे, तो फिफ्टीन और एट ट्वेंटी थ्री होगा, तो ये माइनस ट्वेंटी थ्री जे, यानी option number four is correct, है ना। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट हो गया। ठीक, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक पार्टिकल है जिसका मास है m, ठीक है, और उसकी लीनियर वेलोसिटी इतनी है, तो मास और लीनियर वेलोसिटी ये हो जाता है लीनियर मोमेंटम। ठीक, और रेडियस vector आपको दिया हुआ है आर vector, ठीक, तो पूछ रहा है एंगुलर मोमेंटम। देखिए एंगुलर मोमेंटम जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एंगुलर मोमेंटम बराबर बेटा होता है R vector cross P vector, यानी रेडियस vector क्रॉस ये लीनियर मोमेंटम vector. ठीक है, तो ध्यान से देखिए लीनियर मोमेंटम को हम लिख सकते हैं बेटा आर vector क्या लिखेंगे, आर vector लिखेंगे four i plus j minus k, ये आर vector लिख लिए, क्रॉस मास है आपका जीरो पॉइंट टू, तो जीरो पॉइंट टू चूंकि मास है इसको बाहर ले लेंगे, कांस्टेंट है, है ना, इंटू यहाँ क्या आएगा, देखिए क्या आएगा, ये आएगा बेटा i minus j plus two k। ठीक है, अब इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट पहले कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ध्यान से देखिए, क्रॉस प्रोडक्ट जब करेंगे तो ये लिखेंगे आई जे के और यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर वन और माइनस वन, यहाँ पे हो जाएगा वन माइनस वन और टू। ठीक है, तो ध्यान से देखिए आई हमारा क्या होगा, ये जो आई होगा, आई आई क्या होगा, देखिए जे क्रॉस के करेंगे तो वन टू जा टू और ये minus one minus one plus one हो जाएगा, तो प्लस वन फिर हो जाएगा आपका माइनस वन, साइन चेंज हो जाती है। ठीक है, तो जे क्रॉस के कर लिए। अब क्या करेंगे, अब हम निकालेंगे जे कैप। जे कैप जब हम लोग निकालेंगे तो के क्रॉस आई करेंगे, ये हुआ माइनस वन और ये आपका हो जाएगा minus six, sorry minus eight होगा, है ना। इसके बाद हम के कैप निकालेंगे, तो जब के कैप बेटा निकालेंगे तो फोर और ये वन, ये हो जाएगा माइनस फोर और ये हो जाएगा माइनस वन, यानी ये हो जाएगा आई और ये हो जाएगा माइनस नाइन जे और ये हो जाएगा माइनस फाइव के। ठीक है, और बाहर आपको पता है कि बाहर है जीरो पॉइंट टू। ठीक, तो आप इसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं। ठीक, तो मैग्नीट्यूड जब निकालेंगे, ठीक है, तो देखिए ध्यान से, मैग्नीट्यूड जब निकालेंगे तो क्या होगा, आ, इसका जब मैग्नीट्यूड निकालेंगे इसका, तो ये होगा one plus eighty one plus twenty five, value कितनी आएगी, वैल्यू आएगी ये देखिए एट्टी टू हो जाएगा, है ना, एट्टी टू और फाइव एट्टी सेवन हो जाएगा और ये हो जाएगा वन हंड्रेड सेवन। ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड वन हंड्रेड सेवन root के अंदर आ गया, जीरो पॉइंट टू को अंदर जब लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा, देखो जीरो पॉइंट टू अगर रूट के अंदर हम ले गए, रूट के अंदर, तो ये हो जाएगा zero point two into zero point two यानी जीरो पॉइंट जीरो फोर।
वैल्यू क्या आएगी, फोर से सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी एट, और ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, डेसिमल दो प्लेस पे लगाना है तो फोर पॉइंट टू एट, यानी option number two is correct. ठीक है, तो इस तरीके से ये वाली प्रॉब्लम भी हमारी solve हो गई। ठीक है, आपको बस ये पता रहना फार्मूला। देखो यही तो बेटा इस चैप्टर की खूबसूरती है, ठीक है, कि पढ़ते ये क्रॉस प्रोडक्ट वगैरह आप यहाँ पे हो, फिर ये लीनियर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम, आगे जितने भी चैप्टर आते हैं सब में इसका यूज होता है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये इस क्रॉस प्रोडक्ट का लास्ट क्वेश्चन होगा, है ना। नींद आने लगी यार, चलो कोई बात नहीं। तो कह रहा है कि area of triangle whose base is इतना and one of two side is इतना। ठीक है, एक ट्रायंगल है, इसका बेस ये है और एक vector आपका ये बी है। ठीक है, तो पूछ रहा है कि इसका एरिया कितना होगा, है ना। देखिए यहाँ तो ट्रायंगल के दो एडजेसेंट vector दिए हुए हैं, अगर आपको पैरेललोग्राम के भी दिए रहते ना, पैरेललोग्राम के भी अगर ये दिए रहते तो हम दोनों का एरिया निकाल लेते। ठीक, इसका कैसे निकालते, इसका निकालते one by two A cross B से ट्रायंगल के केस में, और पैरेललोग्राम के केस में निकालते डायरेक्ट ए क्रॉस बी से, है ना। मैग्नीट्यूड निकाल देंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए पैरेललोग्राम है नहीं, ट्रायंगल है तो ट्रायंगल ही करते हैं। तो पहले हम ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड निकालते हैं, ठीक, बाद में वन बाई टू से डिवाइड कर लेंगे। तो चलिए देखिए ये है क्या, ये ए है बेटा आपका, तो ए कितना है, ए है वन, ए है आपका वन वन वन, और बी बी देखिए आई वाला नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, तो आई वाला जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा थ्री। तो जब हम आई कैप निकालेंगे तो जे क्रॉस के करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा फोर, प्लस जे कैप जब निकालेंगे तो क्या करेंगे, के क्रॉस आई करेंगे तो वन इंटू जीरो जीरो हो गया, ये हो जाएगा minus three, plus K cap जब निकालेंगे बेटा तो के कैप क्या होगा, देखिए वन फोर, ये तो आपका हो गया माइनस फोर और ये आपका जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब ये आ गया minus one I plus sorry minus three J और ये आ जाएगा फोर के। ठीक है, अब हम लोग इसका रूट स्क्वायर रूट कर लेंगे, स्क्वायर रूट कर लेंगे तो ये वन हो जाएगा क्योंकि मैग्नीट्यूड निकालना है ना, तो ये नाइन हो जाएगा और ये हो जाएगा सिक्सटीन, यानी ये हो गया ट्वेंटी सिक्स, तो ये आ गया रूट ट्वेंटी सिक्स। अच्छा वन बाई टू से मल्टीप्लाई भी करना है तो यानी ये वैल्यू आ जाएगी root twenty six upon two. ठीक है, तो इसी के साथ बेटा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू भी हमारा ख़त्म हुआ।
और इसी के साथ हमारा ये vector product भी ख़त्म हुआ। अब बस एक टॉपिक बचा हुआ है, lamis theorem, इसको ख़त्म करके उसके बाद ही सोते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर अब इसको हम ख़त्म करते हैं, और video को बेटा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है, चैनल को। बाय बाय, अब आते हैं नेक्स्ट video में।